हे गाईज, दिस इस सार्तक एंड, यूर वाचिंग मोड एक्ष्टेक, स्वागाई दोस्तो आप से भी का इकान नई वीडियो को आज तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे सस्ता PC वर्सिस महेंगा PC के बारे में आखर हमें ऐसा महेंगे PC के अंदर क्या मिलता है, जो कि हमें सस्ते PC के अंदर नहीं मिलता और लोग महेंगे PC के तरफ क्यों जाते हैं सस्ते PC को छोड़के क्या हमें सस्ता PC ले लेना चाहिए, क्या हम महेंगा PC बाई करके अपने पैसों को वेस्ट करते हैं इनी सब चीज़ों के बारे में इसी वीडियो के इंदर हम लोग बात करेंगे तो चले उस्तो फटापट से इस वीडियो कब हम शुरू करते हैं So guys, यहर मेरे चानल के उपर ऐसे ही PC-related content के बारे में ही बात कर जाती है रहता हूं डेली के आसपास में तो यहां पर भाई 13 degree temperature इस समय करेंट लिए फोन में चेक करा भाई बहुत ठंड हो रही है परिफेरल्स इसके अंदर इंक्लूड़ेड नहीं है मैं सिर्फ में PC की बात कर रहा हूं और यह कुत्ता क्यूब होकर मेरे को बिलकुल समझ में नहीं आ रहा है इस वीडियो को मैं divide करूँ हूं यार दो पार्ट के अंदर सबसे पहले बात करूँ है प्रोफेशनल्स के बारे में जोकी productivity के अंदर अपने PC को यूज करने वाले फिर बात करूँ है gamer भाई लोग के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं productivity वाले लोग के बारे में देखो जो लोग professionals होते हैं देखो वो compromise नहीं कर सकते क्योंकि जो उनका PC है भाई उसी के थुरू तो वो पैसा कमाएंगे उसी के थुरू तो भाई उनके business चलेंगे और जो भी वो काम करना चाते है basically जो उनका काम है भाई जिंदगी का वही उस PC के उपर होना है वो लोग तो यार compromise नहीं कर सकते वो महंगा PC बिल्ड ही करेंगे अब ऐसे भी लोग आ सकते इस चीज के अंदर जो कि professional बनना चाते हैं लेकिन initially वो जादा investment नहीं करना चाते हैं और सस्ते के अंदर सबसे सस्ता PC बिल्ड करना चाते हैं तो professionals के अंदर भी जो लोग सस्ते PC बिल्ड करते हैं तो अगर आप एक ऐसे बन दे हो जो कि professional line के अंदर जाना चाता है मलब PC उसके अंदर use होने वाला है और आप एक ऐसा काम करना चाते हो आप video editing करना चाते हो आप VFX करना चाते हो 3D के वाला काम करना चाते हो 3D animation करना चाते हो और आपको एक PC बिल्ड के आर जरूरत है और आपके बाद जादा पैसा नहीं आप जादा invest नहीं करना चाते तो आपको एक 45,000 रुपीस का PC बिल्ड करना पड़ेगा जिसके अंदर क्या लगेगा उसके अंदर लगेगा भाई minimum Ryzen 5 2600 और एक GTX 1650 Super latest चीज़े हैं दोनों की दोनों मला CPU पिछली जनरेशन गया है भले बट फिर भी आज की डेट में आपको जो performance वो Ryzen 26 तो दे रहा है न बहुत बढ़ी आए और 1650 Super तो आपको PC बिल्ड बनेगा आप इसके उपर बहुत अराम से है 1080p तो छोड़ा आप 2K की उपर editing कर लोगे 4K करोगे थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती बट 4K भी आप कर लोगे काम चलाओ से आपकी हो जाएगी बट अगर आप Full HD के उपर video editing करना चाहते है वो अराम से हो जाएगी और अगर आप एक 3D animation जैसा काम करने चाहते है तो आप वो भी यार कर लोगे क्योंकि 6K का processor इसके अंदर है और 12 thread आपको उसके साथ म्यार देखने को मिल जाते हैं तो जिन लोग के पास पैसा है और रड़ी वो कमा रहे हैं और उनके पास एक investment अच्छी करने के लिए वो लोग यार महेंगा PC बिल्ड कर सकते हैं जिनके पास जादा पैसा नहीं है professionally वो PC बिल्ड यार करना चाहते है productivity के अंदर अपने PC को यार use करना चाहते है तो आप यार minimum 45,000 रुपीज के अंदर तो यार आप PC एक बिल्ड करी लोगे जो कि आपके professionally काम आही जाएगा तो आप इस चीज के अंदर तो यार माजरा समझी गए होगे कि अगर आप बहुत पैसा पे करोगे तो आपको definitely यार performance जादा मिलेगी आपको GPU अच्छा लगगा, CPU अच्छा लगगा जादा cores मिलेंगी, जादा threads मिलेंगी अच्छा GPU होगा, तो जादा GPU acceleration लगए कि अगर आप video editing करोगे बाकि अगर आपको day one से ही अगर आपको fork editing चाहिए बिल्कुल no compromise चाहिए तो फिर तो यार आपको mega PC build करना पड़ेगा, Ryzen 7 की उपर build करो, RAM से 3700X लगाओ 1660 Ti जैसा graphic card लगादो बहुत बड़ी आपके editing करवादेगा बाकि सस्ते वाले के अंदर आप ये सारे काम कर सकते हो बट वो कहते है ना यार, एक smoothness हमारे काम के अंदर, कि हमारे जो वीडियो से वो जल्दी render हो, तो हमारे time saving भी बचेगी इस चीज़ के अंदर, तो कही ना कही आप समझी गए होगे, महेंगा पेकर होगे तो definitely आपको extra performance यार मिलेगी, बाकि सस्ते वाले में भी कोई आर ऐसी कुछ खास problem नहीं आती है अगर आप एकदम basic start कर रहे हो, ठीक है तो देखलो आपको महेंगा करना या फिर सस्ता करना, investment है जादा करने के लिए starting में, तो आप starting में महेंगा PC build कर सकते हो, क्योंकि productivity के लिए PC build कर रहे हो कोई मज़े लेनी के लिए तो कर नहीं रहे हो तो आपकी investment जो आप दोगे न वो आपकी totally worth it रहने वाली है अब बात करते हैं हमारे gamer भाई लोग के बारे में, देखो जो इतने भी यार gamers है मैंने बहुत लोग ऐसे देखे है seriously मैं कुछ ये नहीं कहा रहा कि बहुत कम लोग ऐसे, बहुत लोग है जो ये सोचते हैं, कि यार अगर मैं 50,000 के अंदर PC build करूँगा तो यार मेरे को अच्छी performance नहीं मिलेगी गेम के अंदर बट भाई मैं आपको बता दो, अगर आपकी ऐसी सोच है न तो बहुत जादा गलत है क्योंकि यार देखो देखो डेफिनिटलि अगर आपके पास पैसे आप 60-70,000 उपे का PC build अगर कर सकते हो, तो डेफिनिटलि करो यार करो पैसा है तो भाई करो, क्या दिक्कत है करो यार, एक्स्ट्रा पॉफरमिन्स लोग बढ़िया आपकी गेम्स चलेंगी, बट जो लोग ये कहते न 50,000 के अंदर कर हम PC build करेंगे तो हम गेमिंग नहीं कर सकते, तो भाई आप बहुत ज़ाद अगलात हो, आप एक Ryzen 5 3500 CPU लोग और इसको पेर करते हो, GTX 1650 Super के साथ, आप 1080p Ultra Settings की उपर 60 प्लस FPS की उपर गेमिंग आप अराम से कर पाओगे मैं आपको लिख के दे रहा हूँ अगर आप एक, मतलब फिर यार वही बात हो जाती है अगर आप कहोगे की, बहुत ज़ादा कोई High Demanding वाला चाहा दिया, तो हो सकता है 50 की लाइन में भी रह जाए उसके FPS तो आप Ultra की जगे High कर दो उसको बस खाली, तो आपकी 60 Cube पर चले जाएंगे FPS, बिल्कुल Ultra से थोड़े से कम कर दो उसके जो सेटिंग्स है, किसने का है बिल्कुली Ultra पर चलाना है, तब ही मज़े आएगा ऐस तो कुछ नहीं होता न, तो वही बताना चाहा रहा हूँ कि ऐसा कोई Hard and Fast रूल नहीं है कि आपको 60, 70, 80, 90, 100, 1,000, एक लाग का बिल्ड करने से हमको क्या मिलता गेमिंग PC के अंदर, हमको मिलता है भाई High Resolution के उपर ऍहले उपर गेमिंग करने का मौकवा, और High Refresh Rate के उपर गेमिंग करने का मौकवा, अब बहुत लोग यह कहेंगे कि हम महेंगा PC पैसा है तो कर लो वाई क्या दिक्कत है मैंने मना कर रहा है मैं उन लोग के बारे में बात कर रहा हूं जो भाई अपनी एक एक रुपा जोड़के घुलाक में पैसे भर के अपना PC बिल्ड करते हैं अपनी salary में से कुछ न कुछ पैसे बचाके जैसे तैसे करके अपना PC बिल्ड करते हैं ठीक है तो वो लोग कई बर ये सोचते हैं कि हम 60-70,000 का बिल्ड करेंगे जबकि afford नहीं कर सकते हैं जबर्दस्ती लेते हैं उस PC को तो ऐसा आपको नहीं करना है आप एक 50,000 का PC बिल्ड कर लो 45,000 रुपीस में आपका ये वाला PC बिल्ड हो जाएगा जो मैंने आपको बताया था Ryzen 5 3500 वाला और GTX 1650 सूपर वाला बहुत बढ़िया गेमिंग आपको ये करवा देगा कोई दिक्कत नहीं आएगी 6 कोर मिलते हैं वाई उस processor के अंदर तो आप ऐसा भी नहीं कि आप 4 कोर का processor ले रहे हो तो आप थोड़े outdated होगा जी नहीं आप 6 कोर का processor ले रहे हो आने वाले सालों तो आपकी बढ़िया gaming करवाते रहेंगी ये चो combo मैंने आपको बता है और मैं आपका कह सकता हूँ कि आप में से जितने भी लोग PC build up करने वाले होना अपना gaming PC build उनके पास पहले से कोई PC नहीं था और था भी तो कोई बहुत पुराना कोई बेकार सा PC होगा जिसके उपर उनने कभी gaming नहीं करी होगी तो पहली बार कोई gaming PC build यार करने वाले होंगे और मैं साती में बताना चाहता हूँ एकदम कोई बड़ी jump लगाने की सवर्वत थी हैंगे मैं पहली बार में या 2 के level की जो gaming कराएगा ऐसा PC build कर लूँ 4 के level की PC build वाली gaming कर लूँ तो करना चाहो तो कर सकते हो पैसा है बाई अंधा पैसा जाके लेओ वाई कोई दिक्कत निया है बात उन लोग के बारे में कर रहा हूँ जो लोग बाई जबर्दस्ती अपनी ऐसी तैसी मरवा के एकदम महेंगा वाला PC build लेते हैं ऐसी तैसी से मेरा मतलब ये था कि भाई देखो नहीं अफ़ोड कर सकती लेकिन फिर भी जबर्दस्ती कहीं है कई से पैसो का जगाड करके लेना है जबर्दस्ती ज़्यादा पैसे लगा कर एक PC लेना है जब कितना अफ़ोड नहीं कर सकते थे तुम किसने काई भाई सस्ते में गेमिंग नहीं हो सकती मैं कहा रहाँ ना भाई 1650 Super लो और अगर इससे भी थोड़क कम है न 45 से भी आप कम पे करना चाहते है तो कोई दिक्कत नहीं है भाई Core i3 9100F के साथ 1650 Super लगा दो और पैसे बच गाए आपके और सस्ता जुगाड बता हूँ बहुत बढ़ी है जुगाड बता हूँ कोई एक ओल्ड जीप्यू भाई कर लो RX 570 भाई आज का नहीं पुराना उच्चुका है वो बहुत बिक्रा होगा इस समय सेकेंट मार्केट के अंदर जो अब 1650 सूपर है तो RX 570 बहुत लोग अपना सेल करेंगे ले लो भाई 5,000 रुपे का अराम से मिल जाएगा लगा दो Core i3 9100F के साथ 6,000 रुपे का CPU है वो बहुत अराम से आपको जो PC होगा 30,000 रुपे के असपास में बन जाएगा बहुत बढ़ी है gaming है करवा देगा तो यही कुछ बात है मैं आपको बताना चाहता है सस्ते PC और महेंगे PC के बारे में भले ही वो productivity वाले लोग थे या फिर वो gamer भाई लोग थे हमारे महेंगा पेकर होगे तो आपको definitely extra performance मिलेगी बट अपनी S-S-E मरवा के नहीं लेना है यार महेंगा PC और productivity वाले लोग है तो उनको तो मैंने बताई दिया है अगर आपके पास ज़्यादा investment नहीं है तो आप सस्ता वाला कर लो कोई दिक्कत नहीं बट अगर आपके पास पैसा है invest कर सकते हो तो आप महेंगा PC definitely लो आपको definitely वो help करेगा आपके काम के अंदर आपकी productivity level increase करेगा और साथी में जो आपकी rendering times होती है न वीडियो एडिटिंग की वो कम करवाएगा तो यही कुछ बाते मैंने आप लोग को बता दी है वीडियो अच्छी लगी वीडियो को जबट से अर लाइक करो तो मैं मिलूँगा आपसे एक और नए वीडियो में तब तक के लिए आर थैंक्स वाचिंग